जै स्री राधे राधे मित्रों सूर यदि जन्म कुंडली के आठवे घर में है और नवे घर में है तो उसका क्या भावफल होता है इसके लिए मैं आज आपको आठवे घर और नवे घर की जानकारी देने जा रहा हूं यदि आठवे घर में सूरी है तो जातक को तुनक मिजाज यानि शीग क्रोधित हो जाने वाला चिर्चड़ा बनाता है जातक धनवान तो होता है परंतु अधीरवा इस्थूल बुद्धिवाला होता है यदि सूरी खष्टेश होकर अश्टमस्थ है तो जातक नियाय प्रिय किन्त हिंसगवा नेतर विकारी होता है यदि आठवा सूरी स्वरास या उच्च का हो तो वो असाओधानी से जातक की मृत्व की संभावना भी बना देता है प्राया ऐसे जातक ये पिता की मृत्व जल्दी हो जाती है यदि किसी सुभयोग से बचावना होता हो तो ऐसा जातक एक तपस्वी राजा की भात्य होता है ऐसा जातक ये दूस चरित्र हो जाए तो उसे और उसके उत्तरा धिकारियों को भी अशुब भल भोगने पड़ते हैं ऐसा जातक ये अपने भाई बहनों या खून के समंधियों का बुरा सोचे या उनके साथ बुरा करे तो परिणाम सयम जातक को बुरा भोगना पड़ता है यदि ब्रश्चिक मकर कुम्भ या तुला रास का सूरी आठवे घर में हो तो जातक लंबे रोग का भोगी होकर मरता है पुरुस राश का सूरी हो तो देश्टिमंद गुप्त रोग वा संतान सुख अलप रहता है और यदि लगन कुंडली के नवे भाव में सूरी हो तो जातक चरित्रवान बेवार कुसल सासी वाहन मुखी भले ही अपना वाहन ना हो तथा बहुत से सेवको वाला होता है ऐसा जातक योगी नेता या जोतसी भी हो सकता है परंत अपने पिता के लिए जातक विशेश कष्टकारी होता है जातक प्राया दिरगायू होता है भाईयों से संतप्त रहता है लाल किताब के अनुसार ऐसा जातक अपने खांदान के लिए अपना सब कुछ खर्च कर देता है और बदले में कोई आसा नहीं रखता ऐसा जातक कि जन्म के बाद परिवार में खुसहाली आ जाती है इसके जन्म से पूर्व प्राया परिवार बदहाल होता है दूसरे शब्दों में कहें तो जातक का भाग अच्छा होता है तो मित्रों आज की जानकारिती हमारी आठवे और नवे भाव की अगले वीडियो में हम 10, 11 और 12 ये तीन भावों की बिसे में हम चर्चा करेंगे तो मित्रों अभी तक जिन लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ने किया है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद मित्रों